हमारे चैनल में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, सही सुन रहे हैं आप। एनसीटीई ने नई अधिसूचना जारी कर दी है कि बीएड स्पेशल एजुकेशन डिग्रीधारी बनेंगे शिक्षक और प्राइमरी शिक्षक भर्ती में की जो योग्यता है उसमें बदलाव, बहुत बड़ा बदलाव कर दिया गया है। देखिए, बीएड स्पेशल एजुकेशन डिग्रीधारी बनेंगे शिक्षक पहली से पाँचवीं। पहली बार बीएड स्पेशल एजुकेशन डिग्रीधारी पहली से पाँचवीं तक के शिक्षक बन सकेंगे। तो बहुत से ऐसे छात्र हैं जो स्पेशल बीएड किए थे लेकिन उनको स्पेशल क्षेत्र में ही नियुक्ति मिलती थी, प्राइमरी में नहीं मिलती थी। तो एनसीटीई ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है और अब तक ऐसे डिग्री वालों की पहली से पाँचवीं तक के शिक्षक बनने का मौका नहीं दिया जाता। वहीं इससे पहले एनसीटीई ने बीएड स्पेशल एजुकेशन डिग्री धारियों को छठी से आठवीं कक्षा के शिक्षक बनने के लिए ही योग्य घोषित किया था। तो इससे पहले बीएड स्पेशल डिग्रीधारी जो थे वह छठी से आठवीं तक की कक्षा के शिक्षक बनने योग्य थे। बीएड स्पेशल एजुकेशन की डिग्री भारतीय पुनर्वास परिषद आरसीआई से मान्यता प्राप्त होनी चाहिए। इसके लिए एनसीटीई से मान्यता हासिल करने की आवश्यकता नहीं है। पर एनसीटीई ने शर्त रखी है कि सरकारी स्कूल में नियुक्ति के छः महीने के भीतर ऐसे शिक्षकों को एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से छः महीने का कोर्स पूरा करना होगा। लेकिन एनसीईआरटी ने यह एनसीटीई ने यह शर्त रखी है कि जो सरकारी स्कूल में नियुक्ति होने के बाद छः महीने के भीतर ही उन्हें एनसीटीई के द्वारा मान्यता प्राप्त किसी भी संस्थान से छः महीने का कोर्स पूरा करना होगा। एनसीटीई के इस फैसले से अब तक राज्य के लगभग अस्सी हज़ार सरकारी स्कूलों में स्पेशल एजुकेटर को शिक्षक बनाने का मौका मिलेगा। तो यह पटना का है, वहाँ पे अस्सी हज़ार स्पेशल एजुकेटर्स को शिक्षक बनाने का मौका दिया जाएगा। पटना विश्वविद्यालय के सीनियर सदस्य डॉक्टर कुमार संजीव ने कहा कि बीएड स्पेशल एजुकेशन डिग्री धारकों को भी शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होने का मौका राज्य सरकार को देना चाहिए। तो अब जो यू टेट का हर राज्य स्तर पर टेट होता है, उसकी परीक्षा में भी शामिल होने का मौका इनको मिलना चाहिए। बीएड स्पेशल एजुकेशन की डिग्री आरसीई से होनी चाहिए, आरसीआई से होनी चाहिए। बीएड स्पेशल एजुकेशन की डिग्री आरसीआई से होनी चाहिए मान्यता प्राप्त, और अस्सी हज़ार सरकारी स्कूलों में स्पेशल एजुकेटर्स को शिक्षक बनने का मौका दिया जाएगा। इस तरह प्राइमरी शिक्षक भर्ती की योग्यता में बदलाव ये बहुत ही सराहनीय कदम है। एक न्यूज़ और है कि सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों में स्नातक पाठ्यक्रम चार वर्षीय होने की संभावना है। तो सभी केंद्रीय विश्वविद्यालय में जो स्नातक के पाठ्यक्रम है वह तीन वर्ष से बढ़ाकर चार वर्ष की संभावना है करने के लिए। देखिए, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय देश के सभी विश्वविद्यालयों, खासकर केंद्रीय, खासकर अभी देखिए ये केंद्रीय विश्वविद्यालयों में चार वर्षीय स्नातक पाठ्यक्रम लागू करना चाहते हैं। एक तरफ जहां विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी विश्वविद्यालयों के साथ चर्चा कर रहा है, वहीं शिक्षा मंत्रालय ने भी सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों के कुलपतियों से कहा है कि वे एफ वाई यू पी लागी लागू करने की योजना बनाए। शिक्षा मंत्रालय चाहता है कि देश के सभी 45 केंद्रीय विश्वविद्यालयों में अब तीन एवं चार वर्षीय स्नातक और दो वर्षीय परास्नातक पर विचार मंथन शुरू होना चाहिए। तीन और चार वर्ष का स्नातक और दो वर्षीय जो परास्नातक है, इस पर विचार मंथन होना चाहिए ताकि इसे लागू करने की प्रक्रिया शुरू हो सके। मंत्रालय का कहना है कि यह पाठ्यक्रम पिछली बार 2013 में शुरू किए गए चार वर्षीय स्नातक पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम से अलग है और इस बार कई केंद्रीय विश्वविद्यालयों को उनके नियमित तीन वर्षीय स्नातक कार्यक्रमों स्नातक कार्यक्रमों की संचालित करने की अनुमति होगी। साथ ही नई प्रणाली भी लागू होगी और इसमें छात्रों को बार बार कोर्स में प्रवेश लेने और छोड़ने का विकल्प उपलब्ध होगा। तो इसमें देखिए, छात्रों को बार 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 कोर्स में प्रवेश लेने के लिए और छोड़ने का मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट का विकल्प होगा। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने बताया कि इस बार नई शिक्षा नीति के तहत तीन वर्षीय डिग्री पाठ्यक्रम और वैकल्पिक चार वर्षीय डिग्री पाठ्यक्रम उपलब्ध है। इसी तरह दो वर्ष और एक वर्षीय परास्नातक पाठ्यक्रम उपलब्ध है। उन्होंने कहा कि सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों के कुलपतियों से कहा गया कि इसे कैसे करना है और इस, इसकी आपको स्वायत्तता है। यह आप पर है कि आप इसे कैसे लागू करेंगे। अगले साल तक इस विषय पर सभी को अपनी प्रक्रिया का फैसला कर लेना चाहिए। इस मसले पर मंत्रालय सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों के उपकुलपतियों के साथ बैठक कर चुका है और दिल्ली समेत कई विश्वविद्यालय में अगले सत्र से चार वर्षीय पाठ्यक्रम लागू करने का फैसला भी हो चुका है। तो इस तरह से सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों में स्नातक पाठ्यक्रम जो है अब चार वर्षीय होने की पूरी संभावना बन गई है। तो इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन को पाने के लिए। शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन को पाने के लिए।